xrp Ripple को लेके बहुत ज्यादा डिमांड रहती है cryptocurrency मार्केट में और रीजन एकदम क्लियर है क्योंकि xrp Ripple एक बड़ा ऑल्ट कॉइन है, टॉप 10 की crypto है। और दूसरा सबसे बड़ा रीजन है कि रिटेल इन्वेस्टर भी बहुत बड़े लेवल पे होल्ड करते हैं xrp को, होल्ड करके चल रहे हैं xrp को। xrp Ripple 0.5 और 0.6 डॉलर के बंधन में ही बंधा हुआ है। प्राइस 0.51 डॉलर के आसपास चल रहे हैं इस टाइम पे और इस बंधन को ब्रेक किया था 13 जुलाई 2023 को, जब SEC से विक्ट्री मिली थी तो 100% की रैली आई थी, लेकिन एक डॉलर फिर भी ब्रेक नहीं कर पाया था, एक डॉलर टच नहीं कर पाया। तब से प्राइस यहाँ पे आके टिके हुए हैं। आप समझ रहे हो, 13 जुलाई 2023 से लेके अब तक अगर हम देखें 14-15 महीने हो चुके हैं, xrp Ripple टिका हुआ है यहीं पे। नो डाउट ब्रेकआउट जब भी होगा xrp का, क्योंकि हम चार्ट्स के बेसिस पे भी बात करेंगे और न्यूज के दम पे भी बात करेंगे, ठीक है। कुछ ऐसी न्यूज भी आ रही है जो xrp को अब उड़ा सकती है, उड़ाना भी चाहिए क्योंकि xrp का ना कंसोलिडेशन कोई 6 महीने 7 महीने का नहीं रहा है। बिटकॉइन का तो आप देख रहे हो 7 महीने से कंसोलिडेशन रहा है, लेकिन xrp का आप चार्ट देखोगे तो इतना बड़ा कंसोलिडेशन है, इतना बड़ा प्राइस का कंसोलिडेशन है, मतलब इतने बड़े टाइम फ्रेम के अंदर ये कंसोलिडेशन हो रहा है। और जितना बड़ा कंसोलिडेशन होता है ना, उतना ही बड़ा ब्रेकआउट होता है। 2-3 साल का ये कंसोलिडेशन जब भी ब्रेक होगा, जब भी यहाँ से ब्रेकआउट होगा तो वो एक बड़ा ब्रेकआउट होगा। और यही एक रीजन है जो आपने मार्केट में देखा होगा xrp Ripple को लेके ना, बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स, बड़े-बड़े जो एनालिस्ट हैं, वो छोटा-मोटा प्रेडिक्शन डिस्कस ही नहीं करते xrp को लेके कि xrp 2 डॉलर हिट हो जाएगा, 3 डॉलर हिट हो जाएगा, ये तो हो ही जाएगा। लेकिन xrp को लेके मार्केट में जो प्रेडिक्शंस हैं, क्योंकि जब ब्रेकआउट बड़ा होगा तो प्राइस भी बड़ा हिट होगा। अब इसका एक रीजन ये भी है कि पिछले कुछ टाइम में बहुत सारी वेल्स ने xrp को खरीदा है। पिछले कुछ टाइम की बात कर रहा हूं, अगर मैं पिछले एक डेढ़ साल की बात कर लूं तो ऐसी बहुत सारी xrp की वेल्स हैं जिन्होंने xrp को भर भर के खरीदा है। कोई कहते ना कमी नहीं है खरीदारी में, शॉपिंग में। एक तो चार्ट्स का ब्रेकआउट कभी भी हो सकता है, ठीक है, चार्ट्स के बेस पे। एक वेल्स की एक्टिविटी काफी ज्यादा है जो अभी तक कंटिन्यू चल रही है, हो सकता है अभी भी वेल्स खरीद रही हो xrp को, ठीक है। और तीसरा जो सबसे बड़ा रीजन है, क्योंकि कॉम्बिनेशन न्यूज का भी होना चाहिए, है ना। न्यूज का कॉम्बिनेशन आएगा तो क्या होगा, xrp को हेल्प मिलेगी और अच्छा Pump करने के लिए। तो चार्ट्स और न्यूज का जब कॉम्बिनेशन बनता है ना, तगड़ी न्यूज का, तो टारगेट हिट हो ही जाते हैं, तो बड़ा Pump आ ही जाता है। न्यूज ये है कि जो xrp Ripple के जो सीईओ हैं, उनका मानना ये है कि अब जो xrp ETF है वो जल्दी ही आ सकता है। अभी रिसेंटली लाइट कॉइन के ETF को लेके कैनरी कैपिटल ने अप्लाई किया था, ठीक है। xrp ETF को लेके भी बड़े-बड़े ETF players की हलचल चल रही है। It means अगले कुछ टाइम में xrp का जो ETF है वो भी मार्केट में दस्तक दे सकता है। तो ये न्यूज भी हेल्प करेगी xrp को, ठीक है। तो इतना ही कहूंगा, अगर xrp है तो मैं इतना ही कहूंगा एक अच्छा मौका है, क्योंकि यहां से ऑप्शन नहीं है xrp के पास। ऑप्शन सिर्फ एक है, ऊपर जाने का। भले ही कितने ही ड्रामे हो जाएं, भले ही कितने नखरे हो जाएं, ये नखरे बस थोड़ा सा यहाँ पे आपको जो है आपके सब्र का इम्तिहान जरूर लेंगे, क्योंकि मार्केट सब्र का इम्तिहान लेता है। ऑप्शन कोई नहीं होता मार्केट के पास। अगर ऊपर जाना है तो जाना है, नीचे जाना है तो जाना है, भले ही नखरे करे, भले ही जो मर्जी करे। तो xrp के पास और कोई ऑप्शन नहीं है, यहां से ऊपर तो जाना ही पड़ेगा, ठीक है। और कोई ऑप्शन होता तो बात समझ में आती, ठीक है। तो xrp मैं कहूंगा एक गोल्डन चांस है, होल्ड कीजिए, डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट दिख सकते हैं। खरीदने से पहले अपनी रिसर्च कीजिएगा, वो बहुत ज़रूरी है। आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।